फिल्म जगत और टीवी इंडस्ट्री का एक और सितारा हमें अलविदा कह गया। बिग बॉस तेरह के विजेता बालिका वधू के शिव अब हमारे बीच नहीं रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं Malvika आपको बताऊँगी सिद्धार्थ शुक्ला से जुड़े इस बेहद ही दुखद और दिल तोड़ देने वाली खबर के बारे में। चार September की सुबह टीवी जगत के पॉपुलर सितारे सिद्धार्थ शुक्ला का 40 साल की उम्र में अचानक हार्ट अटैक आने से निधन हो गया। खबरों की माने तो सिद्धार्थ की तबीयत रात में कुछ ठीक नहीं थी और उन्होंने इसका जिक्र अपनी मां से भी किया था। उनकी मां ने उन्हें आइसक्रीम भी दी और ठंडा पानी भी पिलाया, पर उससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ा। तो सोने से कुछ देर पहले उन्होंने एक गोली खाई। कहा जाता है कि घटना के दिन शहनाज गिल भी उनके साथ मौजूद थी और सिद्धार्थ की पीठ थपथपाते हुए शहनाज की भी आँख लग गई। जब रात तीन बजे शहनाज की आँख खुली तो सिद्धार्थ जिस करवट सोए थे उस, उसी करवट बिना किसी हलचल के ही लेटे हुए थे। शहनाज ने उन्हें उठाने की कोशिश की पर शायद तब तक बेहद देर हो चुकी थी। इसके बाद उनकी मां को भी सूचना दी गई और बहन को भी। फैमिली डॉक्टर को भी बुलाया गया। फैमिली डॉक्टर ने घर के नज़दीक कॉपर हॉस्पिटल में ले जाने की सलाह दी, पर हॉस्पिटल में भी उन्हें डेड डिक्लेयर कर दिया। सिद्धार्थ के निधन की खबर जैसे ही इंडस्ट्री और आम लोगों तक पहुँची तो सभी दंग रह गए। इस खबर ने सभी को झंझोड़ कर रख दिया। पहले तो सभी को यूँ लगा कि जैसे कोई अफवाह उड़ी है, पर जब सबके सामने सच आया तो कोई भी इसका यकीन ही नहीं कर पाया। बेहद ही फिट, रोजाना एक्सरसाइज करने वाले व्यक्ति जब यूँ अचानक दुनिया से चले जाते हैं तो अक्सर दिल दुखा भी जाते हैं। सिद्धार्थ का अंतिम संस्कार ओशीवारा शमशान भूमि में ब्रह्म कुमारी रीति रिवाजों से किया गया। इलेक्ट्रिक विधि से उनका शव देह हुआ। इस दौरान उनके परिवार से उनकी मां, उनकी बहन और शहनाज मौजूद रहे। शमशान घाट के बाहर की कुछ तस्वीरें दिल तोड़ देने वाली रहीं। सिद्धार्थ की मां की हालत देखे नहीं बनती और शहनाज तो जैसे टूट चुकी हों। शहनाज अपने भाई के साथ वहां पहुँची थी। सिद्धार्थ को अंतिम विदाई देने के लिए उनके टीवी इंडस्ट्री के कई दोस्त अभिनव शुक्ला, राहुल वैद्य, अली गोनी, जैस्मीन भसीन, असीम रियाज, विकास गुप्ता, पारस छाबड़ा, माहिरा भी पहुँचे और फिल्म इंडस्ट्री से राजकुमार राव, वरुण धवन भी पहुँचे।
ऐसे में ये मंजर बेहद ही दुखद रहा। सभी आँखें नम थी। सभी का कहना था कि यकीन नहीं होता कि सिद्धार्थ इस दुनिया से चले गए हैं। सिद्धार्थ शुक्ला बिग बॉस के बाद से ही कई सारे प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे। मानो जैसे उनकी दुनिया फिर से खिलने लगी थी, पर किसे पता था कि ये कुछ पल की ही खुशी रह जाएगी। भारत में युवाओं में हार्ट अटैक एक आम समस्या बन चुकी है और सिद्धार्थ के साथ हुआ यह हादसा उस ओर ध्यान खींचता है। ऐसे में बेहद ज़रूरी है कि हम अपनी सेहत का जितना हो सके उतना ख्याल रखें। आज की न्यूज़ में बस इतना ही, बने रहें मेरे साथ।